Hello students, you are most welcome to All Round Knowledge. और आज मैं आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आंसर बताने जा रहा हूं जो कि SocialScience लिया गया है। तो आप लोग सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आंसर हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषा में दिया गया है, तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और इसी तरह की नॉलेज के लिए आप लोग सभी मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज का क्वेश्चन है, खुली बेरोजगारी और प्रच्छन्न बेरोजगारी में अंतर स्पष्ट करें। Distinguish between open unemployment and disguised unemployment. Open unemployment यानी कि खुली बेरोजगारी, इसके अंतर्गत वे लोग आते हैं जो काम करने के योग्य हैं लेकिन उन्हें काम नहीं मिलता है। इसके अंतर्गत वे लोग आते हैं जो काम तो कर रहे हैं लेकिन यदि उन्हें हटा दिया जाए तो भी उत्पादन में कोई कमी नहीं आती है। Under this unemployment, those people come who are able to work, but they don't get the work. Under this unemployment, those people come who appear to be working, but if they drawn out from work, there will be no effect on production. ऐसी बेरोजगारी हर क्षेत्र में पाई जाती है। Such unemployment is found in almost every sector. ऐसी बेरोजगारी मुख्यतः कृषि क्षेत्र में पाई जाती है। Such unemployment is found mainly in agricultural sector. तो आप लोग अक्सर देखते होंगे कि खेत में जो है बहुत सारे लोग काम करते हैं, एक ही फैमिली के सभी मेंबर्स काम करते हैं, भाई, चाचा, पापा, हर लोग काम करते हैं। और जबकि ज़रूरत नहीं होती है लेकिन वे बेरोज़गार रहते हैं तो मजबूरन काम करते हैं कि चलो कुछ ना कुछ फ़ायदा हो जाएगा, यही सोचकर, और किसी तरह हमारा टाइम भी पास हो जाएगा। तो ऐसी बेरोज़गारी मुख्यतः कृषि क्षेत्र में पाई जाती है। किस तरह की बेरोज़गारी? प्रच्छन्न बेरोज़गारी यानी कि Disguised Unemployment. डिस्गाइज का मतलब ही होता है छिपा हुआ रहना। इस प्रकार के बेरोज़गार लोगों की गणना स्पष्ट रूप से की जा सकती है। हम लोग गिन सकते हैं कि कितने लोग बेरोज़गार हैं और आंखों से दिखाई देता है कि ये काम कर सकते हैं लेकिन इन्हें काम नहीं मिल रहा है। Such unemployed persons can openly be counted. इस प्रकार के बेरोज़गार लोगों की गणना स्पष्ट रूप से नहीं की जा सकती है। Such unemployed persons can not be counted openly, क्योंकि ये डिस्गाइज्ड रहते हैं, छिपा हुआ रहता है, हम लोगों को आंखों से दिखाई नहीं देता है। इसके अंतर्गत काम करने की इच्छा रखने वाले व्यक्ति को काम नहीं मिल पाता है। In open unemployment even the eligible persons don't have the work to do. इसके अंतर्गत किसी काम में लोग आवश्यकता से अधिक संख्या में लगे रहते हैं। In disguised unemployment more persons are engaged in a task than required, यानी कि ज़रूरत से ज़्यादा लोग काम करते हैं मजबूरी में।
उम्मीद करता हूँ विद्यार्थियों कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और इसी तरह के खास नोट्स के लिए आप लोग सभी मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Alright dear students and friends, thanks for watching, have a great day, enjoy yourself.